नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mohit Rai और स्वागत है आप सभी का InFocus Civil Academy आईसीए में। दोस्तों आज हम लोग Indian Geography के एक ऐसे टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं जो कि न केवल कॉन्सेप्चुअल है, बल्कि अगर पूरे Indian Geography में कहीं से भी प्रश्न न्यूमेरिकल बेस्ड पूछे जाने की संभावना होती है तो वो दरअसल इसी टॉपिक से होती है, जो कि है मानक समय या स्टैंडर्ड टाइम। बेसिकली हम लोग इसको इंडिया के लिहाज से स्टडी कर रहे होंगे तो इसको कह सकते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, यानी IST का आज हम लोग अध्ययन बहुत डिटेल में कर रहे होंगे। दोस्तों ये टॉपिक तो है बहुत छोटा सा, लेकिन इस पर जो बेस्ड प्रश्न होते हैं वो जैसे लगता है कि Examiners के फेवरेट प्रश्न होते हैं, वो लगभग सभी एग्जाम्स में इस तरह के प्रश्न तमाम देखे जाते हैं। तो आज हम लोग इसी को शुरू कर रहे हैं ये टॉपिक। तो चलिए अब इसमें हमने देखिए पहली क्लास जो आपकी हुई थी उसमें हमने आपको बताया था कि ग्लोब पर हम लोग समझे थे कि देशांतर रेखाएं क्या होती हैं। तो देखिए अक्षांश हम लोग देखा था जो पश्चिम से पूर्व जा रही थी, लेकिन देशांतर जो है जो उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाती हैं उसको देशांतर रेखा कहते हैं, या इंग्लिश में लॉन्गिट्यूड कहते हैं। और हमने बताया भी था कि वर्ल्ड geography में इसको हम लोग बहुत डिटेल में समझ रहे होंगे। फिलहाल हम लोग ये देखते हैं कि लॉन्गिट्यूड यानी देशांतर रेखा जो है वो एक तो आपकी ये ज़ीरो डिग्री हो गई, ज़ीरो डिग्री जो कि बीचों बीच से गुजरती है ग्लोब के। उसके बाद देखिए ये बेसिकली ये होती क्या है, तो उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण में अर्धवृत्त या सेमी सर्कल टाइप जो रेखाएं होती हैं, अर्धवृत्त या सेमी सर्कल जो है उनको कहते हैं हम लोग देशांतर रेखा। और इसी प्रकार से कई सारी अक्षांश, कई सारी देशांतर रेखाएं होती हैं जो कि उत्तर से दक्षिण ऐसे जाती हैं, इसी प्रकार से इस तरफ भी। तो देखिए ये जो, ये तो हो गई ज़ीरो डिग्री वाली, ये आपके गुजरती है यहाँ इंग्लैंड में एक ग्रीनविच में वेधशाला है, लेबोरेटरी है ग्रीनविच, तो उस जगह से ये गुजरती है, इसीलिए इस रेखा को ग्रीनविच मीन टाइम रेखा भी बोल देते हैं, GMT रेखा भी बोल देते हैं। ये क्यों बोलते हैं ये हम लोग आगे समझेंगे। फिलहाल देखिए कि इस, अब ये ज़ीरो डिग्री हो गई, इसके इस साइड में आपको बताए थे पहली क्लास में कि ये ईस्ट साइड है, तो इधर जितनी भी रेखाएं हैं ये हो गई आपकी पूर्वी देशांतर, इसी प्रकार से ये जो रेखाएं हैं ये आपकी हो गई पश्चिमी देशांतर। तो देखिए उत्तर से दक्षिण में जो रेखाएं अर्धवृत्त के रूप में हमें दिखती हैं उसको हम लोग देशांतर रेखाएं बोलते हैं। ज़ीरो डिग्री वाली को बोलते हैं GMT रेखा, और इसके पूर्व और पश्चिम में जो रेखाएं होती हैं उनको पूर्वी देशांतर और पश्चिमी देशांतर बोला जाता है। इसके साथ में देखिए आप एक चीज़ और नोट करेंगे कि ये अगर हम लोग देखें कि ये रेखाएं होती कितनी हैं, तो कितनी होती हैं ये आप लोग काउंट कर सकते हैं। देखिए ये पूरा जो है ये लगभग जो है इसके पूर्वी साइड में जो रेखाएं होती हैं ये होती हैं 179, 179 रेखाएं इसके पूर्वी साइड में होती हैं, और इसी प्रकार से पश्चिमी साइड में होती है 179 रेखाएं। ज़ीरो डिग्री वाली तो एक रेखा ये है ही, और ज़ीरो डिग्री के जो पीछे के साइड में, यानी जब ग्लोब आप देखेंगे, अब चूंकि ये थ्री डी नहीं है ये टू डी है, लेकिन जब आप ग्लोब देखेंगे तो ग्लोब में जो ज़ीरो डिग्री के पीछे साइड वाली रेखा होती है उसको बोलते हैं 180 डिग्री। तो ये जो 179 है, 179th जो डिग्री वाली रेखा होती है, इसके जो अगली रेखा होती है वो होती है 180 डिग्री। तो यानी वन, ये देखिए ये आपकी हो गई ज़ीरो डिग्री वाली, उसके बाद जो है ये सब वन सेवन ऐसे वन टू थ्री डिग्री ऐसे करके ये 179 डिग्री तक जाता है। उसके बाद जो रेखा आती है वो 180 डिग्री होती है। इसी प्रकार से इस तरफ भी देखें तो यहाँ पे भी ये वन टू वन सेवेंटी नाइन तक जाती है, और उसके अगली जो रेखा होती है 180 डिग्री होती है। ये देखिए ये सभी वेस्ट वाली रेखा होती हैं और ये सभी ईस्ट वाली रेखा होती हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो है ये टू डी ना होकर के ग्लोब जो है गोल होता है आपका, यानी जो पृथ्वी होती है वो गोल होती है। तो दरअसल वहां पर ये जो 180 डिग्री वाली रेखा है ये दोनों एक ही हो जाती हैं। तो ये दोनों रेखा जो है ये सेम है, मतलब ईस्ट साइड से 179, वेस्ट साइड से 179, ऐसे करके जो 180 पे जाके वो रेखाएं मिलती हैं, ये दरअसल जीरो डिग्री का ही पीछे वाला हिस्सा होता है। इस तरह से अगर हम लोग देखेंगे तो 179 रेखा ईस्ट साइड में, 179 वेस्ट साइड में, जीरो डिग्री वाली है ही, और प्लस आपकी 180 डिग्री वाली एक रेखा ये। तो एक तरह से देखिए तो ये कितनी हो गई, ये चारों अगर मिला दीजिए तो आपकी 360 रेखाएं हो जाती हैं। 360 रेखाएं या 360 देशांतर भी हम लोग बोल सकते हैं।
तो 360 देशांतर रेखाएं इनको बोला जाता है। अब देखिए थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे इसी से कॉन्सेप्ट पकड़ेंगे कि ये जो पृथ्वी है, आपको पता है कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर कितने घंटे में अपना एक चक्कर पूरा कर लेती है, यानी एक रोटेशन जो है वो कितने घंटे में पूरा कर लेती है। तो ये है 24 घंटे, लगभग 24 घंटे में। ये जब हम लोग वर्ल्ड geography में पृथ्वी की गतियां वाला टॉपिक पढ़ रहे होंगे तब भी हम लोग इसको समझेंगे। तो ये जो 24 घंटे में पृथ्वी अपने अक्ष पर एक बार घूम जाती है, 24 घंटे में ये लगाती है एक चक्कर, और एक चक्कर लगाने में ये कितना घूम जाती है, देखिए 360 देशांतर तो ये घूम जाती है, क्योंकि पृथ्वी पूरे राउंड में अगर उसके देखा जाए तो उसमें 360 देशांतर होते हैं। तो इसलिए अगर वो एक दिन में 24 घंटे में अगर वो पूरा ऐसे घूमती है तो वो कुल मिला के 360 देशांतर वो घूम जाती है, 360 देशांतर वो घूम जाती है। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखेंगे कि 24 घंटे में ये घूमती है 360, तो एक घंटे में कितना घूमेगी, तो ये एक घंटे में घूमेगी बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तो ये हो जाएगी एक घंटे में 15 देशांतर। तो ये देखिए 24 घंटे में पृथ्वी जो है एक राउंड घूमती है, यानी कि वो 360 देशांतर घूम जाती है। तो इससे ये एक घंटे में निकलता है कि 15 देशांतर ये घूम जाती है, ठीक है। अब अगर ऐसे देखें कि एक घंटे में 15 देशांतर, एक घंटे को हम लोग 60 मिनट भी लिख सकते हैं, तो 60 मिनट में जाती है 15 देशांतर, 15 लॉन्गिट्यूड्स, 15 लॉन्गिट्यूड्स। तो इसमें अब जो है ये एक मिनट, अगर इसको हम लोग देखें कि एक लॉन्गिट्यूड, एक लॉन्गिट्यूड में इसको कितना समय लगता है एक लॉन्गिट्यूड को पार करने में, तो उसमें लगता है इसको 4 मिनट। तो अब देखिए ये चीज़ हमारे काम की है, एक तो ये कि एक लॉन्गिट्यूड में 4 मिनट लगता है या फिर एक घंटे में 15 देशांतर लगते हैं। ये जो है आप इन दोनों में से कोई भी एक बात याद कर सकते हैं अगर आपको ये सारी कैलकुलेशन नहीं करनी है। वैसे ये माइन्यूट से कैलकुलेशन है, इसमें कुछ ऐसा है भी नहीं। तो अब देखिए जब हम लोग ये देखते हैं कि पृथ्वी जो है एक घंटे में 15 देशांतर को पार कर जाती है और एक देशांतर पार करने में उसे 4 मिनट लगता है। अब दूसरी एक बात आप और नोट कीजिए कि आपको पता है कि पृथ्वी जो चक्कर लगाती है वो पश्चिम से पूर्व दिशा में लगाती है। तो पृथ्वी का जो चक्कर होता है वो पश्चिम से, यानी रोटेशन जो होता है पृथ्वी का वो पश्चिम से पूर्व दिशा में होता है।
तो पृथ्वी का जो रोटेशन हम लोग देखते हैं वो पश्चिम से पूर्व दिशा में रहता है। तो जब भी देखिए आप पूर्व दिशा में जाएंगे, यानी कि ज़ीरो डिग्री ये है हमारा, अगर ज़ीरो डिग्री से हम लोग पूर्व साइड में जाएंगे तो हमेशा इसमें टाइम जो है जुड़ेगा, मतलब हमेशा ही हम लोग को इधर अधिक प्राप्त होगा, क्योंकि ये पश्चिम से पूर्व दिशा में पृथ्वी घूमती है। इसलिए हम लोगों को ये जो यहाँ पर पूर्व दिशा में जाने पर टाइम हमेशा जुड़ता है, पूर्व दिशा में टाइम बढ़ जाता है। और जब पूर्व दिशा में बढ़ जाता है तो पश्चिम दिशा में अगर हम लोग जाएंगे तो पश्चिम दिशा में टाइम घट जाता है। तो देखिए पूर्व दिशा में हमेशा ये टाइम जो है वो बढ़ जाता है और पश्चिम दिशा में हम लोग जाते हैं तो ये टाइम घट जाता है। ये हम लोग को अपने न्यूमेरिकल सॉल्व करने में ये हम लोग को बहुत हेल्प करने वाला है। अब देखिए जब हम लोग ने ये देखा, अब मान लीजिए कि कोई, अब मान लीजिए ये सूर्य है, यहाँ से सूर्य, ठीक है, अब ये इसकी जो है प्रकाश पड़ रही है, प्रकाश की किरणें, तो ये हमेशा जो है मान लीजिए कि यहाँ पर तो दिन होगा लेकिन इधर पे तो दिन नहीं होगा, यहाँ पे तो रात होगी, यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे नहीं होगा। तो देखिए सूर्य का जो है वो लिमिटेशन है, जब ये पृथ्वी इस तरफ है, जब इधर घूमेगी तो यहाँ पर दिन हो जाएगा और यहाँ पर रात हो जाएगी। तो इस वजह से आप ये समझिए कि सूर्य जो है ये पृथ्वी के घूमने के कारण उसका दिन भर वो ऐसे मतलब वहां पर एक समान स्थिति नहीं रह सकती है पूरे विश्व में। इस कारण से क्या होता है कि हम लोग को एक समय का निर्धारण करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम लोग एक देश से दूसरे देश में ट्रैवल करना चाहते हैं तो हम लोग को समय का निर्धारण करने की चुनौती हमारे सामने बनी हुई थी, जिसके लिए पूरे विश्व के जो भी भूगोलवेत्ता थे उन लोगों ने एक स्टडी किया और ये समझने की कोशिश की कि कैसे हम लोग एक ऐसा मतलब मीडियन, एक ऐसा स्टैंडर्ड टाइम डिसाइड कर सकें जिससे कि हम लोग समझ सकें कि कहाँ पे इस समय क्या वर्किंग कंडीशंस हैं, क्या नहीं है। इसके लिए हम लोगों ने क्या किया कि इसको ज़ीरो डिग्री को तो हम लोग ने एक ग्रीनविच मीन टाइम मान लिया, मतलब सारी जो टाइम की कैलकुलेशन होंगी वो सब इसी पे बेस्ड होंगी। और ये जो है इंग्लैंड से होकर गुजरती है, ग्रीनविच नाम से जगह है, वहीं इसी के नाम पे ये GMT रेखा पड़ गई। इसी पर बेस्ड सारी कैलकुलेशन होती है, मतलब कोई देश GMT से कितना आगे है उस आधार पे हम लोग को पता चलता है कि वहां पे इस समय कितना बज रहा होगा और वो कितने, कितना आगे का मतलब वो कितना देशांतर आगे है, ठीक है।
तो अब इस, अब ये जो जीरो डिग्री तो डिसाइड हो गई वर्ल्ड के लेवल पे, अब सभी देशों को अपने अपने लेवल पर भी डिसाइड करना था कि हमें जो है आ, मतलब हम अपने देश का स्टैंडर्ड टाइम क्या रखें, ठीक है। तो उसी आधार पे हम लोग जो है, अब क्योंकि देश मान लीजिए अब जैसे इंडिया है, देखिए हमने आपको बताया था, ये जैसे मान लीजिए आपका इक्वेटर है और ये है देशांतर इसके पूर्वी साइड में और इसके उत्तरी साइड में ये आपका इंडिया है, ठीक है, इंडिया। अब इंडिया जो है हमने आपको बताया था कि उसका देशांतरीय विस्तार कितना है, तो ये हिस्सा जो है जो गुजरात के गुहार मोती में है वो कितना है, तो वो है अड़सठ डिग्री सात मिनट। ये हमने आपको बताया था अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर। इसी प्रकार से ये वाला हिस्सा कितना है, तो ये है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो ये हमने आपको बताया था कि ये आपको दिख रहा है ना, हाँ, तो ये अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक ये हिस्सा है। अब देखिए भारत का जो ये भी हिस्सा है ये भी अपने आप में काफी ज्यादा है, मतलब ये जैसे मान लीजिए भारत है तो भारत का जो ये हिस्सा है यहाँ से यहाँ तक का, ये आपका इधर तक चला जाता है जो नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है, तो ये यहाँ से यहाँ तक में आप देखिए कि तीस देशांतर का अंतर है, तीस डिग्री देशांतर का अंतर है, क्योंकि ये अड़सठ सात और सत्तानवे पच्चीस, ये अड़सठ और तीस अट्ठानवे, तो इस तरीके से आप समझिए कि तीस डिग्री देशांतर का अंतर है। तो अगर प्रश्न आए कि भारत के पश्चिमी छोर और पूर्वी छोर में कितना अंतर है, तो तीस डिग्री देशांतर का। पहले वाली क्लास को लिंक कर दीजिए। अगर पूछा जाए कि भारत में गुजरात से अरुणाचल प्रदेश में कितना अंतर है, तीस डिग्री देशांतर। अगर पूछा जाए कि भारत में गुहार मोती से लेकर के और किबिथु अरुणाचल प्रदेश तक कितना अंतर है, तो ये भी आएगा तीस डिग्री देशांतर। अब तीस डिग्री देशांतर का मतलब हम लोगों ने यहाँ पे समझा था क्या, एक घंटा बराबर पंद्रह देशांतर, तो मतलब दो घंटा। तो बस यही प्रश्न जो है ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि भारत का जो पश्चिमी जो छोर है और पूर्वी जो छोर है उन दोनों में कितने घंटे का अंतर है, तो वो है दो घंटे का। या फिर गुजरात से अरुणाचल प्रदेश में कितना अंतर है, अब वो हो सकता है कि गुजरात में कोई और एरिया दे दे। जैसे एक बार आ, शायद यूपीएससी के एग्जाम में उन लोगों ने पूछा था कि अरुणाचल प्रदेश का तिरप एरिया जो है वो, अब वो तिरप जो है वो भले ही पूछ ले, लेकिन आपको उससे मतलब नहीं है। आप मेन बस ये गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के तिरप में कितना डिफरेंस, तो आप ये ध्यान रखिए दो घंटे ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि तीस देशांतर का अंतर है।
ठीक है, तो ये हम लोगों ने देखा कि पश्चिम से पूर्व तक में भारत में इतना डिफरेंस था। तो जब इतना डिफरेंस है तो इसके सॉल्यूशन के लिए कुछ तो इंडिया करेगा। तो इंडिया ने जो अपना एक स्टैंडर्ड टाइम जो माना, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो इंडिया ने माना, दरअसल क्या था कि हर देशों को यह कहा गया कि आप जो साढ़े सात का गुणांक है, यानी सात डिग्री तीस मिनट के गुणांक पर, के गुणांक देशांतर पर हर देश अपना स्टैंडर्ड टाइम रखें। ऐसा जो है मीटिंग में सभी विश्व के देशों में ये सहमति बनी, सभी विश्व के देशों में ये आम सहमति बनी कि हर देश साढ़े सात के गुणांक देशांतर पर अपना स्टैंडर्ड टाइम घोषित करें। तो अब वो ऐसी कैलकुलेशन थी। तो अब देखिएगा भारत ने जो अपना ये घोषित किया तो साढ़े सात का देशांतर हमें ढूंढना था और जो इसके कहीं बीच में हो तो अड़सठ डिग्री सात मिनट और सत्तानवे डिग्री पच्चीस, इन दोनों का अगर बीच में देखेंगे तो लगभग जो है ये आता है आपका, अ, साढ़े बयासी डिग्री। इन दोनों में अगर पंद्रह तीस का डिफरेंस है तो पंद्रह का देखेंगे, पंद्रह वाला देखेंगे तो ये आएगा आपका साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। और कमाल की बात यह कि ये जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है ये हम लोगों के इन दोनों का डिफरेंस भी है और साथ में ये साढ़े सात के गुणांक देशांतर का भी एक मतलब मल्टीप्लायर है। साढ़े सात का जो अगर हम लोग इसको सात, ये ग्यारह से अगर जाएगा, ग्यारह सात, ये सात डिग्री तीस मिनट और इंटू मल्टीप्लाई बाई इलेवन करेंगे तो ये आपका बैठेगा एटी टू डिग्री थर्टी मिनट्स। तो देखिए इस वजह से भारत ने अपना टाइम जो है वो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रखा। अगेन ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि भारत ने जो टाइम रखा वो कौन सा, तो ये है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। ठीक है, इसके बाद देखिए अब हम लोग समझते हैं कि ये जो भारत ने साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रखा, ठीक है, अब ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर भारत ने रखा। अब इस पर बेस्ड हम लोग थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये इतना हम इधर मिटा दे रहे हैं।
तो देखिए अब जो प्रश्न पूछा जाता है, पहली बात तो ये कि ये जो हमारी जीरो डिग्री वाली GMT थी, ग्रीनविच मीन टाइम जो था, उससे भारत जो है ये साढ़े बयासी डिग्री है। तो ये जो है कितने घंटे आगे है, कितने घंटे आगे है, ऐसा एक प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो अब इसको वैसे तो इसका आंसर है साढ़े पाँच घंटे, साढ़े पाँच घंटे ये सबको रटा हुआ होगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है। लेकिन ये कैसे आया ये भी हम लोग समझ सकते हैं। जीरो से आप साढ़े बयासी डिग्री जो देशांतर है, तो आप देख लीजिए कि पंद्रह देशांतर बराबर एक घंटे, ये हम लोगों ने पढ़ा था कि पंद्रह देशांतर पार करता है एक घंटे में, तो यानी कि पाँच घंटे में ये करेगा पिछहत्तर देशांतर, और बाकी आधा घंटे में ये करेगा साढ़े सात देशांतर। तो यानी ये पिछहत्तर सात बयासी, ये साढ़े बयासी, साढ़े बयासी देशांतर तक हम लोग पहुंच गए। तो देखिए भारत का इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है वो है साढ़े बयासी डिग्री, GMT है जीरो डिग्री, तो यानी कि भारत का जो डिफरेंस है टाइम का वो हमेशा साढ़े पाँच घंटे का रहेगा। लेकिन ये आगे होगा या पीछे होगा, मतलब हम लोग ने समझा था कि पृथ्वी चूंकि पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, इसलिए जो यहाँ पर हमारा पूर्वी साइड में है, हम लोग ने पहली क्लास में ही देखा था कि हमारा जो इंडिया है वो कहाँ पर है, तो हम लोगों ने समझा था कि ये उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है, यानी ये पूर्वी गोलार्ध देशांतर जो जीरो डिग्री देशांतर है उसके पूर्वी गोलार्ध में इंडिया अवस्थित है। अब ये जो पूर्वी साइड में है यानी कि ये हमेशा इसमें प्लस रहेगा, तो यानी कि हमेशा जो है ये, अब ये लाइन आपकी पूरी हो गई कि ये हमेशा साढ़े पाँच घंटे आगे रहेगा। यानी अगर इंग्लैंड में बारह बज रहे हैं, अब वो दिन के हों या रात के हों, अगर मान लीजिए दिन के बारह बज रहे हैं इंग्लैंड में, तो भारत में बजेगा शाम के साढ़े पाँच, ठीक है। इसी प्रकार से अगर जो है ये रात के बारह बज रहे हैं तो ये सुबह के साढ़े पाँच बजेंगे, ठीक है। तो ये एक प्रश्न बहुत बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसके बाद एक चीज़ हम लोग और देखें कि जो इंडिया है, ये मान लीजिए कि इंडिया का मैप है, अब इसमें थर्टी डिग्री का ये अंतर था यहाँ से यहाँ तक में, तो इसलिए हम लोग इसके बीच से एक ये साढ़े बयासी डिग्री वाली रेखा खींच लिए, साढ़े बयासी डिग्री की रेखा खींच लिए। ये कहाँ से होकर गुजरती है, तो ये एग्जैक्ट जो है देखिए प्रयागराज के पास में एक स्थान पड़ता है नैनी, प्रयागराज के समीप, आप बल्कि अगर गए हो उधर तो देखे होंगे उसके अगला ही स्टेशन है, प्रयागराज के समीप वहाँ पे केवल लोकल पैसेंजर वगैरह रुकती है, छोटा सा स्टेशन है। तो प्रयागराज के समीप जो है नैनी नामक स्थान है, वहाँ से ये रेखा जो है वो गुजरती है। अब इसमें कई बार नैनी दिया होगा, कई बार नैनी नहीं भी दिया होगा, तो आप केवल प्रयागराज लगा सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो स्टेशन पड़ता है वो पड़ता है मिर्ज़ापुर। तो कई बार प्रयागराज भी ना दिया हो तो मिर्ज़ापुर भी लगाया जा सकता है, लेकिन ये एग्जैक्टली है नैनी। उसके बाद अगर ये ना दिया हो तो प्रयागराज भी लगाया जा सकता है या फिर मिर्ज़ापुर भी लगाया जा सकता है, लेकिन मोस्ट प्रेफरेबल प्रयागराज और नैनी है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये यहाँ प्रयागराज से गुजर रहा है, मतलब ये यूपी से तो गुजर ही रहा है, ठीक है। यूपी के साथ साथ में यूपी के ही नीचे लगा हुआ है एमपी, तो एमपी से भी ये गुजरती है लाइन, इंडियन स्टैंडर्ड लाइन, ठीक है। और ये जो है इधर छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ तो छत्तीसगढ़ से भी गुजरती है। ये इधर आपका ओडिशा है, ओडिशा से गुजरती है। और ये इधर आपका ये आंध्रा है। तो ये देखिए कि IST जो है, IST गुजरती है, IST जो है वो पांच राज्यों से होकर गुजरती है। वही हम लोग ने देखा था कि कर्क रेखा, कर्क रेखा गुजरती है आठ राज्यों से। तो कर्क रेखा गुजरती है आठ राज्यों से, और जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम रेखा है वो गुजरती है केवल पांच राज्यों से। कौन कौन से पांच राज्य हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। इसके बाद अगर एक इसमें हम लोग ये भी देख सकते हैं कि ये जो आपका जो कर्क रेखा है वो जा रही है ऐसे ऐसे, ठीक है, कर्क रेखा आपकी जा रही है ऐसे, और ये मकर जो ये वाली रेखा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम रेखा, ये आपकी जा रही है उत्तर से दक्षिण। तो ये दोनों कहीं पे एक दूसरे को काटती होंगी, तो वो कहाँ पे काटती हैं? तो इसका जो इंटरसेक्शन होता है, यानी एक दूसरे को काटती हैं, वो काटती हैं छत्तीसगढ़ में। तो ये जो है आपका इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं वो हैं। इसमें हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहला तो आपका यही बनता है कि जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम था, ये सारे प्रश्न किसी भी आयोग के एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा फेवरेट प्रश्न है, तो इसलिए आप लोग इसको रट लीजिएगा। ये जो है आपका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, ये हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है। उसके बाद ये GMT से कितना आ गया तो साढ़े पाँच घंटे आ गए है। अगर ये भी प्रश्न आया है कि अगर जो है इंग्लैंड में बारह बज रहे होंगे तो सुबह के यहाँ पर साढ़े पाँच बज रहे होंगे, ठीक है। और ये जो है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम रेखा है, ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। फिर ये कर्क रेखा के साथ इसका जो कटाव बिंदु, कटान बिंदु होता है वो होता है छत्तीसगढ़ में। इसके बाद जो भारत में पश्चिमी छोर से पूर्वी छोर तक क्या डिफरेंस है, वो है तीस डिग्री देशांतर का, तीस देशांतरों का डिफरेंस है, और जो कि लगभग दो घंटे का डिफरेंस होता है, क्योंकि एक घंटे में पंद्रह देशांतर पृथ्वी घूम जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि आ, ये जो देशांतर हर देशों ने अपना अपना रखा वो साढ़े सात के गुणांक पर रखा जाना था, तो उस आधार पे हम लोगों ने साढ़े बयासी रखा जो कि ग्यारह बार कट जाता है। तो इसमें से ये सारे प्रश्न जो है कई बार पूछे जा चुके हैं। इसके अलावा अगर हम लोग इस पे बेस्ड एक दो न्यूमेरिकल्स देख लें तो ये मान लीजिए कि न्यूमेरिकल में जैसे आप ऐसा रख सकते हैं कि अगर भारत में जो है अभी भारत में IST पर अभी दस बजे हैं, भारत में IST पर दस बजे हैं, तो बानवे डिग्री पर कितना टाइम हो रहा है इस समय। अब मान लीजिए ये प्रश्न आ जाता है कि भारत में जो IST पर दस बजे हैं तो बानवे डिग्री पूर्वी पर अभी कितना टाइम हो रहा है, बानवे डिग्री पूर्वी देशांतर पर ये अभी कितना टाइम हो रहा है। ये बानवे डिग्री पूर्वी देखिए आपका इंडिया में ही पड़ेगा, नॉर्थ ईस्टर्न साइड में कहीं पे। तो अब इसको कैलकुलेट करने के लिए देखिए हम लोग का सीधा सीधा रूल है, IST पर दस बजे हैं, IST है आपका साढ़े बयासी डिग्री में, ठीक है, और ये है आपका बानवे डिग्री दे रहा है, तो यानी कि ये इन दोनों में डिफरेंस जो है वो कितने का हो गया, तो साढ़े बयासी साढ़े बानवे होता अगर तो दस का डिफरेंस होता, लेकिन ये बान साढ़े बानवे नहीं बानवे ही है, तो यानी ये नाइन डिग्री थर्टी मिनट्स का डिफरेंस है। अब ये नाइन डिग्री थर्टी मिनट्स का डिफरेंस है, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो एक डिग्री पे होता है चार मिनट, नाइन डिग्री थर्टी मिनट्स एक डिग्री पे होता है चार मिनट, ठीक है। एक डिग्री पार करने में लगता है समय चार मिनट एक देशांतर पार करने में, तो नौ देशांतर में कितना लगेगा, तो नौ चौको छत्तीस लगेगा, छत्तीस मिनट लगेगा। और तीस जो ये है तीस मिनट और इंटू ये चार मिनट। तो इसको अगर देखेंगे तो ये तीस दूना साठ और ये अगर साठ का मतलब एक ये आपका हो गया, तो यानी ये चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 120 हो जाएगा, यानी कि दो डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तीस डिग्री एक डिग्री बनता है साठ मिनट से, एक डिग्री बनता है साठ मिनट से, तो जो चार डिग्री बनेगा, सॉरी दो डिग्री बनेगा, वो बनेगा 120 मिनट से, और यहाँ पे 30 को हम लोग ने मल्टीप्लाई किया चार से तो ये बना 120। ठीक है, तो इस तरह ये हमारा दो मिनट इधर आ गया, तो ये हो गया टोटल 120 सेकंड, यानी दो मिनट जो है ये हमारा इधर आ गया, तो यानी ये हो गया 38 मिनट। ठीक है, तो अब ये 38 मिनट जो है ये हमारा आ रहा है, तो यानी इसका जो डिफरेंस हो गया IST पे अगर 10 बजे हैं तो बानवे डिग्री पूर्वी देशांतर पर बजेगा दस बजकर अड़तीस मिनट। अब ये जैसा भी है, अब ये एएम है पीएम है जो भी है उस पर है। जैसे मान लीजिए एक प्रश्न और हम लोग देख लेते हैं कि अगर आ, भारत में अभी अर्धरात्रि है, भारत में अर्धरात्रि है तो कहाँ पर, कहाँ पर सुबह के छः बजे हैं, कहाँ पर सिक्स ए एम है, ये अब जैसे कैलकुलेट करते हैं। मान लीजिए दो तरह के प्रश्न हम लोग देख ले रहे हैं, इसी पे लगभग सारे आपके प्रश्न जो भी आएंगे वो हो जाएंगे, और ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं आपके विभिन्न परीक्षाओं में। तो देखिए भारत में अर्धरात्रि है जो खासतौर पे civil सर्विसेज की परीक्षा होती है, यानी यूपीएससी और स्टेट पीसीएस की परीक्षा, उसमें तो ये कई बार पूछे गए हैं। तो भारत में जो अर्धरात्रि है तो यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पर यानी साढ़े बयासी डिग्री पर है, अभी ये बारह बजे हुए हैं, तो ये छः ए एम कहाँ पर होगा? अब देखिए बारह से छः ए एम कहाँ पर होगा, तो यानी ये छः घंटे का डिफरेंस है। छः घंटे का डिफरेंस एक घंटे में होता है पंद्रह देशांतर, तो यानी छः घंटे में ये पंद्रह गुणा छः यानी नब्बे देशांतर का अंतर हो गया। तो ये नब्बे देशांतर का अंतर होता है, तो यानी कि अब साढ़े बयासी में आप नब्बे जोड़ दीजिए तो ये आपका आ जाएगा दो नौ आठ सत्रह, ये हो जाएगा साढ़े एक सौ बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर, क्योंकि ये देखिए सुबह के छः बजे हैं तो यानी कि ये साढ़े एक सौ बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर ये आपका आंसर हो जाएगा कि यहाँ पर इस समय छः बज रहा होगा। अब हम लोग मैप में जाके देख लेंगे ग्लोब में कि ये साढ़े बयासी, साढ़े एक सौ बहत्तर डिग्री कहाँ पर है। अगर एग्जाम में आपका पूछता है तो एग्जाम में आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि आपको ये पता ही हो कि साढ़े एक सौ बहत्तर डिग्री कहाँ पड़ता है। ये आपको ऑप्शन में ऐसे ही दिया होगा और ये प्रश्न इस टाइप के बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, उन्हीं प्रश्नों को आधार बना के हमने ये किया है। तो देखिए है एक छोटा सा टॉपिक, इसमें समझने के लिए कुछ खास ऐसा नहीं था, लेकिन इसके अगर कॉन्सेप्ट को आपने पकड़ लिया होगा तो ये आसानी से आप इस पे बेस्ड सारे फैक्चुअल प्रश्न भी कर सकते हैं, उसके साथ में जो न्यूमेरिकल प्रश्न है उनको भी कर सकते हैं। तो चलिए ये था हमारा आज का वीडियो। आज हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, जल्दी मिलते हैं किसी अगले टॉपिक के डिस्कशन में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।